ये बात है साल 2018 का, जब क्रिश्चियन मिशनरी का एक यंग लड़का इस नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड पर आने का फैसला करता है। हालांकि लोगों ने उसे जाने से मना किया, लेकिन लोगों की बात न मानते हुए उसने ये डिसाइड किया कि कुछ वहां के लोकल मछुआरों को हायर करेगा और वहां पर जाएगा। हालांकि कड़ी मशक्कत के बाद मछुआरों ने भी उन्हें वहां पर छोड़ने का फैसला लिया और मछुआरे बताते हैं कि जब वो मछुआरे उन यंग लड़के को जब वहां पर छोड़ कर आए, उसके 2 से 3 दिन बाद जब वहां पर वो गए तो उन्हें पता चला कि उस लड़की की जो डेड बॉडी थी वहां के आदिवासियों ने उसको मारकर मिट्टी में गाड़ दिया था। और भारत सरकार को भी काफ़ी मशक्कत करने के बाद भी उस यंग लड़के की बॉडी नहीं मिल पाई। नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड भारत का एक ऐसा द्वीप जो अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह का एक हिस्सा है, लेकिन भारतीय वहां पर नहीं जा सकते। कारण बिल्कुल साफ है कि वहां पर रहने वाले आदिवासी जनजाति ये नहीं चाहते कि कोई भी बाहरी इंसान उनके एरिया में आए और खासकर उनके रहन सहन में दखल डाले। यही कारण है कि वहां पर जाने वाले किसी भी आदमी को वो तीर और धनुष से स्वागत करते हैं और कई बार तो उनकी जान भी ले लेते हैं। अब सवाल ये उठता है कि भारत सरकार ने भी इसको आखिर बैन क्यों किया हुआ है? कहीं ऐसा तो नहीं कि भारत सरकार को डर है कि लोगों के आने जाने से वहां पर कुछ खतरा होगा। आपको बता दें कि ये दुनिया की इकलौती ऐसी सभ्यता है जिसका इंसानों द्वारा कोई लेना देना नहीं है, न ही इन्हें कोई ज्ञान है, न ही इनके पास कोई इन्वेंशन या टेक्नोलॉजी है, बिल्कुल अछूते हैं। और ये इस पृथ्वी पर इकलौती ऐसी सभ्यता है जहां पर अभी बीमारियों का कोई लेना देना नहीं है, यानी इंसानी बीमारियां यहां पर पहुंच भी नहीं सकी है। लेकिन हाल के कुछ दिनों में देखा गया है कि जैसे जैसे इंसानों की रुचि इस आइलैंड की तरफ बढ़ रही है, यहाँ पर भी इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ते जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं क्या है पूरा नॉर्थ सेंटिनल का पूरा कहानी और भारत सरकार आखिर क्यों डरती है लोगों को वहां भेजने से। भले ही नॉर्थ सेंटिनल के लोगों का बाहरी दुनिया से कोई लेना देना न हो, न ही उनकी ज़रूरतें भी ऐसी हैं कि वह उसकी इच्छा रखते हों, लेकिन नॉर्थ सेंटिनल पर वह लगभग कई सौ सदियों से रह रहे हैं और एंथ्रोपोलॉजिस्ट मानते हैं कि इनकी संख्या नॉर्थ सेंटिनल पर 50 से 500 भी हो सकती है और वह बड़े ईजिली सर्वाइव कर पा रहे हैं, जबकि हमारे बाहरी दुनिया में ऐसा सर्वाइव कर पाना बड़ा मुश्किल है क्योंकि यहाँ पर ज़रूरतें ज़्यादा हैं और समस्याएं भी ज़्यादा है। लेकिन नॉर्थ सेंटिनल के लोग बिल्कुल इनसे परे हैं, ना ही उन्हें किसी की ज़रूरत है और ना ही वो चाहते हैं कि यहाँ पर कोई आए और उनके रहन सहन में दखल डाले। यही कारण है कि वहाँ पर पहुँचने वाले किसी भी इंसान को वह तीर और धनुष से स्वागत करते हैं, कई बार तो उनकी जान भी ले लेते हैं।
अगर नॉर्थ सेंटिनल के लोगों के रहन सहन की बात करें तो यह पूरी तरह से नियोलिथिक सोसाइटी है, यानी कि एक ऐसी सभ्यता जहां पर लोग विकसित नहीं है बल्कि आज भी झोपड़ियों में रहते हैं, खाना संग्रह करते हैं और शिकार करते हैं और मछली का भी शिकार करके अपना पेट भरते हैं। इन्हें कपड़े का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है, यानी कि कह लें कि आज भी बिल्कुल पुरानी सभ्यता में जी रहे हैं, जो कि आज से 100-200 नहीं बल्कि 1000 साल पीछे की बात है। लेकिन इनकी ज़रूरतें ऐसी हैं कि इन्हें इनकी ज़रूरत भी नहीं पड़ती। मज़े की बात यह है कि नॉर्थ सेंटिनल के आदिवासी इस द्वीप पर लगभग 32 किलोमीटर के बड़े से रेंज में फैले हुए हैं और ये पूरी दुनिया से आज तक कटे हुए हैं। लेकिन जैसे जैसे इंसानों का कांटेक्ट इनसे बढ़ रहा है, इनमें काफ़ी समस्याएं देखने को मिल रही है। एक भारत की एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं या जिनका नाम है madhumala chattopadhyay, जो कि 1990 में सबसे पहली बार इस आइलैंड पर गई थी और यह अब तक की सबसे पहली महिला व्यक्ति है जो इस आइलैंड पे गई थी और सेफली वापस भी आ गई। इनका कहना यह है कि जैसे जैसे लोग इनके करीब जा रहे हैं और इनका संपर्क बाहरी दुनिया से हो रहा है, इन पे खतरा बढ़ रहा है। बल्कि सदियों से ये जब तक कांटेक्ट में नहीं थे तब तक ये बड़े आराम से इस द्वीप पर सर्वाइव कर रहे थे। वैसे देखा जाए तो नॉर्थ सेंटिनल जो है वो भारत के बे ऑफ बंगाल में पड़ता है। यह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का एक छोटा सा हिस्सा है, यानी कि जहां अंडमान और निकोबार में 184 आइलैंड्स हैं, जिनमें से 30 पर ही केवल इंसान रहते हैं, जिनमें ओंग और जवारा नाम की सभ्यताएं रहती है, यानी ट्राइब रहते हैं। लेकिन उनकी भाषा अंडमान और निकोबार के बाकी द्वीपों पर रहने वाले लोगों से बिल्कुल अलग है, खासकर नॉर्थ सेंटिनल के लोगों से तो बिल्कुल भी अलग। जहां ये लोग लोगों से मिलना जुलना थोड़ा पसंद करते हैं, घुलते मिलते हैं, बातचीत करते हैं, वहीं नॉर्थ सेंटिनल के जो लोग हैं, ट्राइब हैं, ये बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। इनकी मानसिकता बिल्कुल इतनी अजीब है कि जैसे ही ये किसी को देखते हैं सीधे तीर और धनुष से हमला कर देते हैं। अगर वो इंसान इनकी चपेट में आ गया तो ये इसे बिल्कुल भी नहीं जिंदा छोड़ते, मार ही देते हैं। वैसे तो बहुत लंबे समय तक अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के बारे में किसी को कोई खास आइडिया नहीं था। सबसे पहली बार 18वीं शताब्दी में डच व्यापारियों ने इस मसाले की खोज के चक्कर में इस रास्ते की खोज की और उन्हें पहला पता चला कि यहाँ पर कोई ऐसा द्वीप है जहाँ पर सभ्यताएं रहती है। उसके बाद ऑस्ट्रियन व्यापारी, फिर ब्रिटिश व्यापारियों ने भी इसी रूट की खोज की और भारत से मसालों की जो व्यापार था इसमें इस रूट का काफ़ी योगदान था। कहा जाता है कि इससे भी पहले 1771 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का एक शिप जब इस रास्ते से गुजर रहा था तो उसको सबसे पहले यहाँ पर कुछ इंसानी होने के सबूत मिले थे। यानी कि रात के समय जब ये शिप यहाँ से गुजर रहा था उसको इस आइलैंड पर कुछ आग जलती हुई दिखाई दी, लेकिन वो उस समय समझ नहीं सके थे कि आखिर यहाँ पर होता क्या है। लेकिन उनको इस बात का अंदेशा तो हो गया था कि इस द्वीप पर भी कुछ हरकतें हो रही है, जैसे कि आग जलना और उस आग के चारों बगल किसी इंसान का मूवमेंट। लेकिन उस समय तक इस द्वीप पर इतना एक्सप्लोरेशन नहीं हुआ था कि ये कहा जा सके कि यहाँ पर कोई ट्राइब रहती है। लेकिन समय के साथ जैसे जैसे बात आगे बढ़ी, लोगों ने इसके बारे में और जानना शुरू किया। समय के साथ आगे चलते हुए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ पर एक जेल बनाया जिसमें वो कैदियों को ले जाकर रखते थे। लेकिन 1896 में एक कैदी इस आइलैंड से भागने में सफल हुआ, लेकिन उसे अपनी जान बचानी थी, इसलिए वो इधर न उधर बिना सोचते हुए सीधे एक लकड़ी पर बैठकर उसकी मदद से नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड पर पहुंच गया। लेकिन कुछ दिन बाद जब ब्रिटिश सैनिकों ने उसका पीछा किया और सर्च पार्टी ने जब उसकी डेड बॉडी को उठाया जो कि उस बीच पर पड़ा हुआ था, तो उन्होंने देखा कि कुछ लोगों ने उसके शरीर को इतना तीर से निशाना लगाया है कि उसका शरीर बिल्कुल छेद ही छेद हो गया है। और उन लोगों ने पहली बार देखा कि कुछ छोटी गर्दन वाले आदिवासी उसके आसपास भटक रहे थे। तब से ये पता चल गया कि यहाँ पर जो लोग रहते हैं वो थोड़ा तो अलग हैं और उनकी संख्या यहाँ पर कुछ तो है और वो बहुत ही घातक है। यानी कि वो अपने आसपास आने वाले किसी भी बाहरी इंसान को बर्दाश्त नहीं करते और उसे मार देते हैं। और वो इस मामले में बहुत परफेक्ट है क्योंकि उनका निशाना और उनका जो तरीका है शिकार करने का वो बहुत ही घातक है। इन सब चीज़ों को देखते हुए भारत सरकार ने भी एक सर्वे टीम बनाई जिसमें एंथ्रोपोलॉजिस्ट के साथ कुछ पुलिसमैन और नौसेना के भी जवान थे। इस तरह की टीम में लगभग 20 लोग थे और यह 1967 में इस लैंड पर सेफली लैंड करते हैं। लेकिन एक अजीब बात तब होती है कि जब ये वहाँ पर लैंड करते हैं तो इनका विरोध करने के लिए कोई सामने नहीं आता, यानी कि नॉर्थ सेंटिनल के जो आदिवासी थे वो इनको दिखाई भी नहीं देते। लेकिन एंथ्रोपोलॉजिस्ट को ये पता था कि हो सकता है कि ये लोग हमें देखकर छुप गए हों, तो उनके फुटप्रिंट्स का पीछा किया और पीछा करते हुए जब वो जंगल में गए तो उन्हें छोटी छोटी वहां पर झोपड़ियां दिखाई दी। झोपड़ियों के आसपास आग जल रहे थे, जहां पर जगह जगह पर मछली भी भुना हुआ था। इन सबको देखते हुए उन्होंने अंदाजा लगाया कि यहाँ पर लगभग 50 से 500 तक ट्राइब रहते हैं, जो कि इस समय उनको देखकर छुप गए। बाद में 1970 और 1980 में भी जब वो वहाँ पर वापस गए तो जैसा कि यहाँ के आदिवासी अक्सर लोगों का स्वागत तीर और धनुष से करते थे, इनका भी स्वागत कुछ कुछ वैसा ही किया गया। t.n pandit बताते हैं, जो कि उस समय टीम लीडर थे इस सर्वे टीम का, कि उन्होंने पहली बार इस तरह के कोई भी खतरे का सामना नहीं किया था। लेकिन दूसरी और तीसरी बार जब वो गए तो उनको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उनका स्वागत कुछ इस तरह से किया जाएगा। हालांकि जब वो पहली बार गए थे उनके साथ अपने साथ काफ़ी गिफ्ट भी ले गए थे, जैसे कि कोकोनट यानी कि नारियल, लोहे के कुछ छड़े और प्लास्टिक के कुछ बर्तन भी ले गए थे ताकि उनको कुछ गिफ्ट दे सके। आपको बता दें कि इस नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड पर कोकोनट नहीं पाया जाता, इसलिए वो अपने साथ कोकोनट ले गए थे ताकि हो सकता है कि इन आदिवासियों को ये पसंद आए और वो उनसे दोस्ती कर सके। लेकिन रिजल्ट दूसरी और तीसरी बार तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था।
और आगे चलकर भारत सरकार ने 1990 में भी एक सर्वे टीम भेजी, लेकिन इस बार सर्वे टीम में एक खास बात यह थी कि सर्वे टीम के साथ एक महिला भी थी और जब यह सर्वे टीम वहां पर पहुंची तो बिल्कुल सेफली लैंड कर गई। लेकिन जैसा कि हमेशा होता है कि वहां के आदिवासी लोगों का स्वागत तीर और धनुष से करते हैं, वह इस बार भी किनारे पर वैसा ही कुछ करने आए थे। लेकिन टीम में पहली बार किसी महिला को देखकर शायद उनका दिमाग थोड़ा सा बदल गया और वो हो सकता है कि महिलाओं पर हथियार का यूज़ ना करते हों, इसलिए वो अपने जितने भी आर्म्स थे, तीर धनुष और छड़ वगैरह जो भी उनके पास था, इन सबको उन्होंने छोड़ दिया और वह धीरे धीरे उस बोट के किनारे पहुंचे जिसमें madhumala chattopadhyay का पूरा सर्वे टीम था। सर्वे टीम को भी देखकर थोड़ा तो आश्चर्य हुआ ही कि आखिर इतने आक्रामक जो ट्राइब है इन पर तीर और धनुष से वार क्यों नहीं कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने भी उनसे दोस्ती करनी चाहिए और बदले में उन्होंने अपने साथ ले गया कोकोनट यानी नारियल उनकी तरफ पानी में फेंका। नारियल को देखकर आदिवासी पहली बार में तो नारियल को लेने के लिए पानी में आए, लेकिन धीरे धीरे जब वो नारियल ले जा रहे थे तो उनको लगा कि शायद ये लोग अच्छे लोग हैं और उन्होंने अपने सारे हथियार डालकर वहां पर उनके बोट के काफ़ी करीब आया और उनके हाथ से वो सारे नारियल ले लिए जो वो अपने पास ले गए थे। लेकिन दोस्ती यही नहीं रुकती है। देखा गया कि जो आदिवासी थी पहली बार किसी महिला को देखकर इस तरह से रिएक्ट कर रहे थे जैसे कि वो उनके दोस्त हों, जो कि अपने आप में एक बहुत ही आश्चर्यजनक बात थी। हालांकि इस बार कुछ ऐसा हुआ जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। टीम में एक महिला को देखकर ये ट्राइब इतना ज़्यादा हैप्पी थे यानी खुश थे कि उन्होंने इस पूरे सर्वे टीम को अपने साथ बीच पर चलने की अनुमति दी और उन्होंने अपने बच्चों और औरतों से भी मिलने का इन्हें मौका दिया, जो कि देखने में अपने आप में बहुत ही विचित्र बात थी कि आखिर ये ट्राइब इतना फ्रेंडली क्यों हो रहे हैं। लेकिन समय के साथ जब उन्होंने चाहा कि इनके जंगलों और इनके झोपड़ियों को भी जाकर देखा जाए तो इस पर आदिवासियों ने उनको ये सब करने की अनुमति नहीं दी और सर्वे टीम को वापस आना पड़ा। लेकिन जब ये बात भारत सरकार को पता चली तो भारत सरकार काफ़ी इच्छुक थी कि एक और सर्वे टीम को भेजा जाए और कुछ महीने बीतने के बाद ही एक सर्वे टीम को फिर भेजा गया। लेकिन इस बार थोड़ा परिवर्तन था। इस बार सर्वे टीम के पास देने के लिए बहुत सारा गिफ्ट था, जैसे कि नारियल, आयरन रॉड, प्लास्टिक्स के बर्तन और भी बहुत कुछ। लेकिन इस बार का जो मुलाकात था वो थोड़ा सा खराब हो गया, क्योंकि आदिवासी बार बार नारियल, प्लास्टिक के खिलौने, बर्तन ले लेकर थक गए थे और इस बार वो कुछ बड़ा चाहते थे। लेकिन सर्वे टीम अपने प्लान के मुताबिक यही सब लेकर गई थी, पूरे नाव भरकर। लेकिन आदिवासियों ने उनसे नारियल तो लिए, लेकिन उनकी इच्छा थी कि कुछ और मिल जाए, कुछ बड़ा, कुछ ठोस, पता नहीं वो क्या खोज रहे थे। ऐसी ही तलाश में एक आदिवासी इस सर्वे टीम के बोट तक आ पहुंचा और उन्होंने उनसे पूरे नारियल लिए, उनके बैग में जो कुछ था वो भी ले लिया।
और पुलिस ऑफिसर के पास रखी एक गन को भी उसने हाथ लगाया और ले लिया। इस पर देखकर पुलिस ऑफिसर को बड़ा आश्चर्य हुआ और उसने जबरदस्ती ही उससे वो गन खींच लिया। लेकिन ये बात उस आदिवासी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और वो बहुत गुस्सा हुआ और उसके हाव भाव ये बताते थे कि वह उन्हें बहुत जल्द इस आइलैंड से वापस चले जाने को कह रहा है। और हुआ भी कुछ ऐसा ही। वहाँ पर माहौल गर्म हो गया और इन सर्वे टीम को तुरंत ही उस आइलैंड से वापस आना पड़ा क्योंकि खतरे की घंटी बज चुकी थी। 2006 में बर्मीज के कुछ फिशरमैन यानी कि वहाँ के मछुआरे एक ऐसी आपातकालीन स्थिति में पहुंच गए थे कि उन्हें इमरजेंसी में इस आइलैंड पर लैंड करना था। हालांकि उन्होंने लैंडिंग तो कर ली क्योंकि उनकी इमरजेंसी कुछ ऐसी थी कि वह आगे नहीं जा सकते थे, लेकिन देखा गया कि कुछ समय बाद उनकी लाश बीच पर मिली थी और इस बार ट्राइब ने इतना गुस्सा दिखाया कि उनके लाश के समेत उनके बोट को भी उसी बीच पर गाड़ दिया। 2018 में क्रिश्चियन मिशनरी के एक ब्लॉगर थे जिनका नाम था john Allan chau, जो चाहते थे कि इस द्वीप पर जाकर लोगों को क्रिश्चियनिटी के बारे में बताया जाए, कुछ अच्छी बातें बताया जाए और लोगों को थोड़ा सभ्य बनाया जाए। उनका पूरा विश्वास था कि वहाँ के आदिवासी उनकी अच्छी बातों को सुनकर उनके साथ बुरा व्यवहार नहीं करेंगे। हालांकि उन्होंने आदिवासियों ने भी उन्हें काफ़ी मना किया, काफ़ी वार्निंग दी, लेकिन john Allan chau जो कि एक वेल ट्रेन थे इस तरह के आदिवासियों से बातचीत करने में और उनके बारे में वो काफ़ी कुछ जानते थे। उनका पूरा मानना था कि ये आदिवासी जो कि उनके साथ अच्छा व्यवहार करेंगे, जो कि शुरुआत में देखने से तो नहीं लग रहा था कि ये आदिवासी इनका स्वागत करने वाले हैं। और उन्होंने उनका स्वागत कुछ ऐसे ही तीर और धनुष से किया। और जो फिशरमैन यानी जो वहाँ के मछुआरे थे जो उन्हें बोट पर बैठाकर उस आइलैंड तक ले गए थे, वो बताते हैं कि कुछ दिन बाद उन्होंने उनकी लाश को वहाँ बीच पर देखा जो कि वहाँ के आदिवासियों द्वारा उनको घसीट घसीट कर इधर से उधर ले जाया जा रहा था। और बाद में उन्होंने उसे तीर और धनुष से इतना ज़्यादा तीर मारे कि उनकी जान चली गई और उनको उसी बीच पर गाड़ दिया। लाख कोशिशों के बावजूद भी भारत सरकार उनकी लाश को वापस नहीं ला सकी और इस तरह से क्रिश्चियन मिशनरी के जो यंग लड़का था उसने भी अपनी वहां पर जान दे दी। अब आप समझ गए होंगे कि भारत सरकार क्यों इस आइलैंड पर किसी को जाने से मना करती है और अगर गलती से कोई चला भी जाता है तो उसके साथ क्या होता है। उम्मीद है कोई भी नहीं चाहेगा कि यहाँ पर जाएं, क्योंकि यहाँ पर जाना आसान तो है लेकिन वहाँ से वापस आना बिल्कुल भी आसान नहीं है, क्योंकि न हम उन लोगों को जानते हैं जो लोग वहाँ पर रहते हैं, न ही वो हमें पसंद करते हैं। ऐसे में इतना लैक ऑफ कन्वर्जेशन है कि हम कुछ भी नहीं जानते कि वहाँ पर सर्वाइव कैसे करना है, क्योंकि वहाँ पर सर्वाइव करने से ज़्यादा खतरनाक वहाँ के आदिवासी हैं जो कि इंसानों का स्वागत तीर और धनुष के अलावा किसी और तरीके से करना जानते ही नहीं है। तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।